हिमाचल सरकार ने महिलाओं की शुरक्षा के द्रिस्टिगत महतपूर्ण पहल की है। यह एप एंड्रोइड मोबाइल पर उपलब्ध होगा और गूगल प्ले स्टोर से इससे डाउनलोड किया जा सकता है। इस विशेश शेवा के बारे में जानकारी देते हुए मंडला यूपत नंदिता गुपता ने बताया कि इस तरी सुरक्षा एप की खास्यत इसकी तेजी और जीपियस के माद्यम से शिकायत करता महिला की स्टीक लोकेशन प्राप्ट करना है। इससे तुरंत साहिता करना संभव हो सकेगा। महिलाएं अपनी एंड्रोइड फोन पर इस एप को प्ले स्टोर से निशुलक डाउनलोड कर सकती है। नंदिता गुप्ता ने बताया कि एप डाउनलोड करने के उपरां तो महिलाओं को उसमें अपनी तीन परिचित के मुबाइल नमबर फीड करने होंगे। लोकेशन के अनरूप नजदी की पुलिस थाने को भेजा जाएगा। दुरान तुरंत पुलिस साहिता कक्ष के लिए निशुलक फो नमबर 181-181 पर डाउनल कर सकती है। इस नमबर पर कॉल करने पर कॉलर आईडी और पुलिस नेंतन कक्ष में रखे लोकेशन ट्रैकिंग यंतर की मदद से शिकायत करता महिला की लोकेशन का पता लगा कर तुरंत मदद की जा सकेगी। उन्होंने कहा कि शीगर ही पुलिस थानों की जियो टैंगिंग भी की जाएगी जिससे स्वेता ही नजदिकी पुलिस थाने की टीम को महिलाओं के खत्रे में होने के अलर्ट और लोकेशन की जानकारी मिल सकेगी। कामरा डिविजन के एक मुबाइल अप्लिकेशन कम डायलिन सर्वेस की गुर्मिन सेफटी के लिए स्टैंगिश की गई है। इस मुबाइल अप्लिकेशन की विशेशता ये है कि ये फ्री ओफ कॉस्ट अवेलिबल है। कोई भी स्वी जो उसे अपनी फोन पर डाउंडोड कर सकती है। और ये मुबाइल अप्लिकेशन ऐसी स्टिती के यूज के लिए एंडिजाज किया है। जहां पर मैलाइन बहुत ही ग्रेव डेंजर में हो, उन पर भी बहुत ही ग्रेव अटैक हो रहा हो। और उनके पास इतना समय ना हो या सिचुवेशन ऐसी ना हो कि वो पुलीस कंट्रोल रूम में या किसी को फोन करके अपनी स्टिती अपनी सिचुवेशन बताता है। इस मोबाइल अप के दुआरा केवल एक बटन दबाने से चार SMS चार विदिन फोन को जाएंगे जिसमें से एक उनका डिस्ट्रिक्ट पुलीस कंट्रोल रूम होगा जहां पर स्मार्टफोन उपलब करवा लिए गये हैं। और तीन जो SMS हैं वो उनके स्वयम के चोजन पर्सनल कॉंटाक्स हैं चाहें उनके सगे संबंदी हो उनके मोबाइल पर जाएंगे। इस SMS में एक प्री फ्रेम्ड हेल्प मेसेज होगा। और जो बहुत ही इंपोर्टन्ट एडवांटेज हो है कि इस SMS में एक URL लिंक होगा। जिसको क्लिक करने से Google Maps को जाएगा और ये एकडम जो सेंडर है उसकी exact location पिंपॉइंट हो जाएगी। तो पुलिस अथॉर्टीज है या जो लेडी के सगे संबंदी है तो बिना किसी फोन कॉल के बिना बाच्चीत कि ये exactly पता करा सकते हैं कि जो लेडी है वो कहां से पेज रही है। पुलिस अथॉर्टीज को ये मिर्तेश दिये गए है कि जैसी ऐसे SMS आता है तो location ट्रेस करके इमिडेटी जिए पुलिस थाना है उनको अलर्ट कर दिया जाए और वो इमिडेटी स्पॉट पे कोई assistance है और दिस्पाच कर दिया जाए दूसरा महत्वपून innovation है कि इस SMS के साथ अटमाटिकली लेडी के mobile phone पे audio और video recording शुरू हो जाएगी जो बहुत है कि कोई potential attacker है इस बात से डिटर हो सकता है कि जो भी उसकी बतीरी है वो उसकी recording की जा रही है और लेटर स्टेज में कि इंवेस्टिगेशन के लिए और evidence के लिए भी काम आ सकता है ये आप है bilingual है हिंडी और English तोनों में अवेलेबर है ताकि सभी जो अबर की महिलायन है उसका असानी से यूज कर सके तीसरी चीज़ जो हमने सोची कि जो मुबाइल अप्रिकेशन है ये एक Android बेस्ट अप्रिकेशन है तो वो ऐसे ही महिलां के दोरा आई उसकी रसता है इनके पास smartphone है लेकिन ग्र है कि जो सो नंबर पुलिस कंट्रोल रूम का नंबर है उसमें हर तरह की कॉल्स आती है लेकिन 181 एक्स्टूसिब्ली विमें अमर्जेंस के लेज़ेट होगा और इसमें बहुत जंदी से जो है को थीवरता से रियक्शन हो सकता है पुलिस का कुर्कि बाकी इशूस के साथ प्रॉब्म के साथ मिक्सब महीं होगा कोई मुबाइल पॉन से 181 डायल करता है तो पुलिस कॉलर आइडी से और अपने बाकी जो लोकेशन ट्रेसिंग है उसके द्वारा भी जो कॉलर है उसका लोकेशन ट्रेस कर सकते हैं और वही प्रोटकॉल है इसका यह भी जादा जल्दी से मेसेज आएको जादा ती बृता से जो असिस्टेंस है वो भी उस लेड़ी को पीचे को